नमस्कार साथियों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। साथियों, आज हम आए हैं एक भैंस जिसकी जेर है, जिसे प्लेसेंटा बोलते हैं, वो अभी तक नहीं गिरा है। इसको ब्याए हुए हैं वो 13 घंटे हो गए हैं लगभग, लेकिन अभी तक इसका जो प्लेसेंटा है वो गिरना स्टार्ट ही नहीं हुआ है। तो इसके पशुपालक ने हमें बताया है, तो अभी हम इसका जो प्लेसेंटा है वो हाथ से निकालेंगे, क्योंकि काफ़ी समय हो गया है, 13 घंटे। 12 घंटे पहले तो आपको मैंने काफ़ी बार बताया है जेर है उसकी कोई समस्या नहीं रहती है, लेकिन उसके बाद में वो गलना स्टार्ट हो जाती है। तो इसलिए 12 घंटे तक पशु की जेर है वो हाथ से नहीं निकलवानी है, तब तक उसको वेट करना है। उसको ऐसे टॉनिक की या फिर घरेलू काढ़े उसको देते रहना है ताकि उसकी जेर है वो स्टार्ट हो जाए। और इसके बारे में भी चैनल पे वीडियोज आपको मिल जाएंगे, आप जाकर के देख सकते हो जो टॉनिक और घरेलू जो उपाय है उसके बारे में। ये कुछ पहले आते ही हमने इंजेक्शन लगाए हैं, ताकि वो इंजेक्शन मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा। साथियों, सबसे पहले जो पोटेशियम परमैंगनेट आता है, जिसे लाल दवा बोलते हैं, उसके हल्के गोल से उसके बाहरी जो भाग है पशु के, जो वेजाइनल, उसको अच्छी तरह से वॉश कर रहे हैं, निसंक्रमण कर रहे हैं, ताकि बाहरी जो संक्रमण है वो अंदर ना जा सके। और साथियों, ये जो वीडियो में दिख रहे हैं विकास जी LS से, जो कि प्लेसेंटा को धीरे धीरे वो रिमूव कर रहे हैं अपने दोनों हाथों से। और साथ ही जो जेर है वो ना गिरने के बहुत सारे कारण हो सकते हैं पशुओं में, यानी उनमें हार्मोनल इनबैलेंस रहा होगा, या उसको मिनरल डेफिशिएंसी रही होगी, या उसके जो यूट्रस का विकास है वो भी सही तरीके से नहीं हुआ होगा। इसके बहुत सारे कारण हो सकते हैं प्लेसेंटा ना गिरने के। इसमें होता क्या है कि जो यूट्रस की दीवार पर जो कैरिंकल्स लगे रहते हैं, यानी यूट्रस की दीवार के कैरिंकल्स चिपके रहते हैं, और जेर के जो कोटिलिडन्स हैं वो कैरिंकल्स से जुड़ते हैं, तो वो रिमूव नहीं उठते, यानी वो हटते नहीं है। तो और आपको पता भी है कि जो कैरिंकल्स और कोटिलिडन्स होते हैं वो मिलकर प्लेसेंटोम का निर्माण करते हैं, और ये प्लेसेंटोम की संख्या होती है वो 70 से 120 तक वह गाय भैंसों में वो प्लेसेंटोम की संख्या होती है। और इसमें करना क्या है कि जो कैरिंकल्स होते हैं उनको नहीं तोड़ना है, उनको यूट्रस से रिमूव नहीं करना है, आपको जो जेर के जो कोटिलिडन्स थे उनको रिमूव करना है। क्योंकि यदि आप कैरिंकल्स को उठाओगे, अगर आपने 2, 4, 5, 7 जो कैरिंकल्स हैं वो उठा दिए हैं तो पशु में बहुत ज्यादा ब्लीडिंग होगी, और इतनी ब्लीडिंग होगी तो कभी कभार तो क्या होता है पशु को समय पर ट्रीटमेंट ना मिलने के कारण उसकी मौत भी हो सकती है। इसलिए कैरिंकल्स को ना तोड़े, ओनली कोटिलिडन्स को रिमूव करें। और इस प्रकार के कामों में जल्दबाजी भी बहुत नहीं करनी चाहिए, क्योंकि अगर जल्दबाजी करोगे तो जेर है वो पूरी नहीं निकलेगी, और अगर जेर पूरी नहीं निकलेगी तो पशु के 2 दिन 3 दिन बाद में उसके यूटीआई हो जाएगा, यानी उसको यूट्रस में इन्फेक्शन बढ़ जाएगा, और जिससे फिर से ऑक्सीटोसिन रिलीज नहीं होगा और पशु का दूध में प्रोडक्शन की कमी आ जाएगी, उसमें दूध नहीं बन पाएगा, और यानी कुल मिला के पशु को काफ़ी नुकसान ही होगा, उसमें किसी प्रकार का जो भी प्रोडक्शन है वो उसकी क्वालिटी है वो घट जाएगी। और ये देखिए धीरे धीरे जो कोटिलिडन्स हैं उनको हटा रहे हैं, उनको रिमूव कर रहे हैं ताकि पशु के जो जेर है वो पूरी निकले। और जो कैरिंकल्स हैं वो यूट्रस की दीवार पे ही चिपके हुए हैं, इन्होंने उनको रिमूव नहीं कर रहे हैं। अगर उनको रिमूव करेंगे तो मैंने आपको बताया वो ब्लडिंग है वो स्टार्ट हो जाएगी। तो साथियों ये तब तक धीरे धीरे कोटिलिडन्स को रिमूव कर रहे हैं, तब तक मैं आपको जो शुरू में ट्रीटमेंट दिया था वो मैं अभी आपको बता देता हूँ। तो ट्रीटमेंट के तौर पे मिथाइली अर्गोवेट ये लगाया है, साथ में ऑक्सीटोसिन ताकि यूट्रस में कॉन्ट्रैक्शन हो सके और जो प्लेसेंटा है वो रिमूव हो सके, और एक साथ में कैल्शियम का इंजेक्शन लगाया है उसको। और ये लगा के आपको दूसरा जो एक खास ध्यान रखना है वो रखना है टीटी का, यानी उसमें टिटनेस के लिए जो वैक्सीनेशन है वो हमें बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि ऐसे केसों में हाथ से अगर हम प्लेसेंटा हटाते हैं तो पशु में टिटनेस होने के चांसेस हैं वो बढ़ जाते हैं। और ये अच्छी तरह से उनको हटा के फिर उसमें क्या करेंगे, फ्यूरिक्स की 4 बोलस यूट्रस में छोड़ेंगे ताकि उसमें यूट्रस में वो इन्फेक्शन ना हो सके। तो इसके बाद इससे पहले क्या करेंगे, उसको फिर से लाल दवा से वॉश करके अच्छी तरह से उसको निसंक्रमण करेंगे। उसके बाद में उसके यूट्रस के अंदर बोलस हैं वो यूट्रस में छोड़ने। और लास्ट में आपको इस बात का ध्यान रखना है कि पशु के दो सफेद सफेद तांते आपको वीडियो में दिख रहे हैं, ये तांते गिर गए हैं, इसका मतलब पशु की जो जेर है वो पूरी गिर गई है।
हमने काम कर दिया है
और इसको लास्ट लास्ट में फ्लूनिक्स मैग्लोमाइन 20 ml लगाया ताकि पशु को किसी प्रकार की सूजन, दर्द और वो जोर है वो ना करे। ये था पशु के हाथ से जेर गिराने की सही तरीका। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।